हेलो फ्रेंट्स मैं डॉक्टर संदीब बसीन केरवल मेडिकल सेंटर से आज हम बात करने वाले हैं विटली को मानेजमेंट के अंदर एक ट्रीट्मेंट जिसके अपर इन्ना ही नहीं स्टाडी आई है और वह है रिलॉक्सितिनिप क्रीम यह रिलॉक्सितिनिप बीग जाक जो इंडिया में अब इसली अविलेबल है और उसकी कॉस्ट कम हो गई है खैर अभी जो है टफ मेडिकल सेंटर जो अमेरिका में हैं डॉक्टर डेविड रोजमारिन ने इसके अपर स्टडी करा है 1.5% ट्रिलॉक्सितिनिप क्रीम को दिया गया विटलीगों के पेशेंट् उसमें 30% से अधिक लोगों को 75% से अधिक रिस्पॉंस आया रिलॉक्सितिनिप से चेस्ट में और बॉकी अरिया में भी अच्छा रिस्पॉंस था बाट 40-50% बट एक्रल एरियाने यानि लिप्स में और फिंगर डिप्स में रिस्पॉंस इतना अच्छा नहीं था विद मार्कित में जरूर आने वाली है एक बात और मैं आप सबसे शेर करना चाहूंगा ये स्टडी में सामने आ रहा है कि जिन लोगों विटली को ठीक हुआ है हो गया है अगर वह सब दवाईयां बंद कर देते हैं तो दुबारा से सफेद दाग आने की जो पॉसिबिलिटी है वह 40% रहती है यानि विटली को दुबारा वह आपिस आ सकता है इसकी पॉसिबिलिटी 40% है तो क्या करें उसके लिए तो उसके लिए ऐसा बोला जा रहा है टैक्रोलेमस या फिर कोई ऐसी ओइंट्मेंट हो कम से हम हफते में दो य चाहेंगे अगर आपके सफेद दाग अभी ठीक हो गए हैं दवाईयों से फोटो तेरेपी से तो आप अपनी सारी दवाईयों को बंद ना करें टैक्रोलीमस जैसी दवाई को कम से कम हफते में दो बार या तीन बार इस्तमाल करते रहें 8 महीने से 1 साल तक ठीक होने के चाहेंगे इन दिए को आपके से लुटत करते हृ कि आपके से दुटत कर दाए है